नमस्कार दोस्तों दोस्तों सभ्यता की शुरुआत से ही आहार में साबुत अनाज का सेवन होता आ रहा है और वैज्ञानिक स्टडी के मुताबिक साबुत अनाज सेहत के लिए बेहद फ़ायदेमंद हैं, जिनसे कि डायबिटीज़, दिल के रोग और हाई ब्लड प्रेशर का खतरा कम होता है। आधुनिक दौर में जो प्रचलित आहार है उनमें साबुत अनाज का अपना महत्व है। परिष्कृत अनाज यानी कि रिफाइंड ग्रेन्स का अधिक मात्रा में सेवन मोटापे और जलन सूजन जैसी स्वास्थ्य समस्याओं के कारण बन सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जानेंगे हम साबुत अनाज के नाम और प्रकारों के बारे में। तो घास जैसे पौधे के बीज को अन्न या अनाज कहा जाता है, जैसे कि धान, गेहूं, मक्का वगैरह। कुछ अलग किस्म के पौधों, पेड़ों और झाड़ों से प्राप्त बीजों जैसे कि किनुआ और अमरनाथ यानी कि चौलाई को भी साबुत अनाज माना जाता है। तो साबुत अनाज कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि ओटमील, पॉपकॉर्न, बाजरा, किनुआ, ब्राउन राइस, राई, चावल, विटबेरी, बलगर, जौ, ज्वार वगैरह। इन खाद्य पदार्थों से बनी चीज़ें साबुत अनाज के खाद्य पदार्थ कहलाते हैं, जिनमें कि रोटी, पास्ता, ब्रेकफास्ट सीरियल वगैरह शामिल है। और अब हम दोस्तों जानेंगे साबुत अनाज के फ़ायदों के बारे में। तो दोस्तों साबुत अनाज खाने के कई स्वास्थ्य लाभ हैं, जैसे कि high blood pressure, high cholesterol, stroke और मोटापे से बचाव और पाचन तंत्र को मजबूत बनाना, और इन्हें डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भी फ़ायदेमंद साबित किया गया है। तो सबसे पहले बात की जाए पाचन तंत्र के लिए इसके फ़ायदों की, तो साबुत अनाज में फाइबर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने में मदद करता है। फाइबर जो है ये मल को बढ़ाता है, जिससे कि कब्ज़ नहीं होता है, और साथ ही साबुत अनाज में पाए जाने वाले कुछ किस्म के फाइबर प्रीबायोटिक का काम करते हैं और ये प्रीबायोटिक आंतों में फ़ायदेमंद बैक्टीरिया को बढ़ाने में मदद करते हैं, जो पाचन तंत्र के लिए महत्वपूर्ण है। ये बैक्टीरिया पाचन प्रणाली को बेहतर बनाने के साथ-साथ पोषण का अवशोषण भी बढ़ाते हैं और शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में भी मदद करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रित रखता है। साबुत अनाज का सेवन कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित रखने में भी मदद करता है। ये अनाज न केवल हानिकारक कोलेस्ट्रॉल का अवशोषण रोकते हैं, बल्कि ट्राइग्लिसराइड का स्तर भी कम कर सकते हैं। कुल मिलाकर साबुत अनाज दिल के रोग का जोखिम कम करते हैं और एक स्टडी के अनुसार जिन महिलाओं ने रोज़ाना दो से तीन बार साबुत अनाज से बने उत्पादों का सेवन किया, उनका उन महिलाओं की तुलना में हार्ट अटैक या दिल की बीमारी से मरने का जोखिम तीस प्रतिशत तक कम था, जिन्होंने सप्ताह में सिर्फ एक बार ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन किया। साथ ही साथ दोस्तों साबुत अनाज दिल के लिए भी लाभकारी है। साबुत अनाज के सेवन से दिल के रोग के खतरे को कम किया जा सकता है। दुनिया भर में दिल के रोग मौत की प्रमुख वजह है। साल 2016 में किए गए स्टडी में पाया गया कि रोज़ाना एक से तीन बार साबुत अनाज के सेवन से दिल के रोग का खतरा 22 प्रतिशत तक कम हो सकता है।
साथ ही साथ दोस्तों, साबुत अनाज जो है ये स्ट्रोक से बचाता है। साबुत अनाज का सेवन स्ट्रोक के खतरे को कम करने में भी मदद कर सकता है। लगभग ढाई लाख लोगों पर किए गए छः स्टडी के मुताबिक भरपूर मात्रा में साबुत अनाज खाने वालों में स्ट्रोक का जोखिम चौदह प्रतिशत तक कम था। इसके अलावा साबुत अनाज में तीन यौगिक फाइबर, विटामिन के और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि स्ट्रोक के जोखिम को कम कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, ये मोटापे को भी कम करने में फ़ायदेमंद है। फाइबर से भरपूर भोजन का सेवन करने से आपकी बार बार भोजन करने की तलब कम होती है और इसीलिए वज़न कम करने के लिए फाइबर युक्त भोजन करने की सलाह दी जाती है। जो साबुत अनाज का पर्याप्त सेवन करते हैं उनका वज़न परिष्कृत अनाज खाने वालों की तुलना में कम होता है। कुछ अनुसंधानों के अनुसार ये मोटापे का जोखिम भी कम कर सकता है। गौरतलब है कि करीब एक लाख बीस हज़ार लोगों पर किए गए पंद्रह स्टडी में पाया गया कि दिन भर में तीन बार साबुत अनाज खाने वालों का बीएमआई और पेट की चर्बी कम थी। अधेड़ उम्र के जिन पुरुषों और महिलाओं ने 12 साल तक परिष्कृत उत्पादों की तुलना में फाइबर युक्त आहार का सेवन किया, उनका वजन शेष के मुकाबले तीन दशमलव पैंतीस किलो तक कम पाया गया। साथ ही साथ दोस्तों, इससे डायबिटीज़ के इलाज में भी ये फ़ायदेमंद है। साबुत अनाज आपके ब्लड शुगर के स्तर को बढ़ने से रोकते हैं, जिससे कि टाइप टू डायबिटीज़ का जोखिम कम होता है। परिष्कृत अनाज की जगह साबुत अनाज के सेवन करने से डायबिटीज़ के खतरे को कम करने में मदद मिल सकती है और ऐसा इसीलिए भी है कि फाइबर से भरपूर साबुत अनाज वज़न को काबू में रखने में मदद करते हैं और वज़न का बढ़ना डायबिटीज़ का जोखिम पैदा कर सकता है। साथ ही साथ दोस्तों, साबुत अनाज सूजन को दूर करने में फ़ायदेमंद है। जलन सूजन कई पुरानी बीमारियों की जड़ होती है, लेकिन कुछ रिसर्च के अनुसार साबुत अनाज का सेवन इन्हें कम करने में मदद कर सकता है। अस्थमा ऐसी ही एक बीमारी है जिसे साबुत अनाज के सेवन के ज़रिए कम किया जा सकता है। एक स्टडी में पाया गया कि साबुत अनाज जौ और ब्राउन राइस से आंतों की सूजन कम करने में मदद मिल सकती है। एक स्टडी में पाया गया कि जिन महिलाओं ने भरपूर मात्रा में साबुत अनाज का सेवन किया था, उनकी जलन सूजन से जुड़ी पुरानी बीमारियों से मृत्यु की आशंका कम थी। इसके अलावा हाल के एक स्टडी के अनुसार जब परिष्कृत उत्पादों का सेवन करने वालों ने जब साबुत अनाज के उत्पादों का सेवन किया तो उनमें जलन सूजन से जुड़ी समस्याओं में कमी पाई गई। साथ ही साथ दोस्तों, ये आपको कैंसर से भी बचाता है। साबुत अनाज के सेवन से कुछ हद तक कैंसर के खतरे को कम किया जा सकता है। इस विषय पर 20 स्टडी की समीक्षा के मुताबिक 6 स्टडी में साबुत अनाज के सेवन से कैंसर के जोखिम को कम होता पाया गया, जबकि 14 में इससे कोई संबंध नहीं पाया गया। कुछ रिसर्च से पता चलता है कि साबुत अनाज के सेवन के कैंसर रोधी लाभ मलाशय के कैंसर में देखे गए, जो कि पुरुषों और महिलाओं को समान रूप से सबसे अधिक होने वाला कैंसर है। इसके अतिरिक्त फाइबर से जुड़े कुछ स्वास्थ्य लाभ भी कैंसर के खतरे को कम करने में मदद कर सकते हैं। इनमें एंटीऑक्सीडेंट और प्रीबायोटिक की भरपूर मात्रा पाई जाती है। इसके अलावा साबुत अनाज में मौजूद फाइटिक एसिड, फेनोलिक एसिड और सेपोनिन भी कैंसर के विकास को धीमा करने में मदद कर सकते हैं।
साथ ही साथ दोस्तों, साबुत अनाज से असमय मृत्यु का खतरा कम होता है। पुरानी बीमारियों के जोखिम कम होते हैं तो असमय मृत्यु का जोखिम भी कम होता है। 2015 में हुए एक स्टडी के मुताबिक साबुत अनाज के सेवन से विशेष रूप से दिल की बीमारी से असमय मृत्यु का जोखिम कम हो सकता है। हर दो चम्मच साबुत अनाज के सेवन से असमय मृत्यु का जोखिम पाँच प्रतिशत तक कम हो सकता है। और साथ ही साथ दोस्तों, ये आपके ब्लड प्रेशर को भी कम करता है। साबुत अनाज का सेवन न केवल दिल के रोग, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड के लिए लाभकारी है, बल्कि ब्लड प्रेशर के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। दिल के रोग के लिए सबसे महत्वपूर्ण जोखिम कारकों में शामिल है हाई ब्लड प्रेशर। एक स्टडी के अनुसार जिन पुरुषों ने एक सप्ताह तक साबुत अनाज का सेवन किया, उनमें हाई ब्लड प्रेशर का जोखिम 19 प्रतिशत तक कम पाया गया। और इसीलिए यदि आप अपने हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखना चाहते हैं तो आज से ही साबुत अनाज का सेवन शुरू कर देना चाहिए। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि साबुत अनाज के नुकसान क्या होते हैं। तो दोस्तों, गेहूं, जौ और राई में ग्लूटेन होता है, जो प्रोटीन का एक प्रकार होता है। इसके सेवन से कुछ लोगों को एलर्जी हो सकती है और ग्लूटेन एलर्जी के कारण आपको सीलियक रोग हो सकता है। साथ ही साथ दोस्तों, गेहूं जैसे कुछ अनाज में F O D M A P नामक शॉर्ट चेन कार्बोहाइड्रेट की मात्रा अधिक होती है, जिसके कारण इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम वाले लक्षण पैदा हो सकते हैं। साथ ही साथ डाइवर्टिकुलाइटिस एक अन्य परेशानी है जिसमें फाइबर के सेवन से बचने की ज़रूरत होती है। इसमें छोटी आंत में सूजन हो जाती है, जिसके इलाज के लिए फाइबर का बहुत कम मात्रा में सेवन आवश्यक होता है। तो दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.